फ्रेंड्स, आज भारत वर्तमान के साथ ही अगले 25 वर्षों के लक्ष्य को लेकर नीतियां बना रहा है, निर्णय ले रहा है। इस कालखंड में भारत ने हाई ग्रोथ के वेलफेयर और वेलनेस की सैचुरेशन के लक्ष्य रखा है। ग्रोथ का ये कालखंड ग्रीन भी होगा, क्लीन भी होगा, सस्टेनेबल भी होगा, रिलायबल भी होगा। ग्लोबल गुड के लिए बड़े कमिटमेंट्स करने और उन पर खरा उतरने की परंपरा को जारी रखते हुए हमने 2070 तक नेट जीरो का टारगेट भी रखा है। दुनिया की 70% आबादी वाला भारत भले ही ग्लोबल कार्बन एमिशन में 5%, ओनली 5% कंट्रीब्यूट करता हो, लेकिन क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए हमारी प्रतिबद्धता 100% है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस और coalition for disaster resilient infrastructure for climate application adaptation जैसे इनिशिएटिव इसका प्रमाण है। बीते वर्षों के प्रयासों का नतीजा है कि आज हमारे एनर्जी मिक्स का 40% हिस्सा नॉन फॉसिल सोर्सेज से आ रहा है। भारत ने पेरिस में जो ऐलान किया था वो हम टारगेट से 9 साल पहले ही प्राप्त कर चुके हैं। फ्रेंड्स, इन प्रयासों के बीच हमें ये भी मानना होगा कि हमारी लाइफस्टाइल भी क्लाइमेट के लिए बड़ी चुनौती है। थ्रो अवे कल्चर और कंज्यूमरिज्म ने क्लाइमेट चैलेंज को और गंभीर बना दिया है। आज की जो टेक, मेक, यूज, डिस्पोज, ये जो इकोनॉमी है उसको तेजी से circular economy की तरफ बढ़ाना बहुत जरूरी है। कोप 26 में मिशन लाइफ, मिशन लाइफ के जिस आइडिया की चर्चा मैंने की थी, उसके मूल में भी यही भावना है। लाइफ यानी लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट। ऐसी रेजिलिएंट और सस्टेनेबल लाइफस्टाइल का विजन जो क्लाइमेट क्राइसिस के साथ साथ भविष्य के अनप्रेडिक्टेबल चैलेंजेस में उससे निपटने में भी काम आए। इसलिए मिशन लाइफ का ग्लोबल मास मूवमेंट बनाना जरूरी है। लाइफ जैसे जनभागीदारी के अभियान को हम P3, और जब मैं P3 कहता हूं, pro planet people, pro planet people का बड़ा आधार भी बन सकते हैं।